dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकेंड बाद। स्टार्ट। महोदय कौमा भारत जैसे बहुभाषा भाषी देश में कौमा जहाँ विभिन्न भाषा परिवारों की सोलह सौ बावन भाषाएँ बोली जाती हो कौमा अष्टम सूची के अनुसार भी देश की अठारह प्रधान भाषाएँ हो। खान पान कौमा वेशभूषा कौमा रीति रिवाज आदि की दृष्टि से भी एक प्रांत दूसरे प्रांत से अधिक बहुत भिन्न हो कौमा वहाँ देश की अखंडता को बनाए रखने के लिए सबसे अधिक आवश्यक यह है कि संपूर्ण देश के नागरिकों का वैचारिक स्तर पर आदान प्रदान हो कौमा सांस्कृतिक विनिमय हो कौमा एक दूसरे को समझने सराहने की चेष्टा हो। स्टॉप। जहाँ संपूर्ण देश की भाषा एक हो कौमा वहाँ तो शायद उस एक राष्ट्रभाषा से यह संभव भी हो सके कौमा किंतु भारत जैसे विशाल तथा विभिन्न संस्कृतियों और विविध भाषाओं वाले देश में अनुवाद ही सबसे सशक्त माध्यम है कौमा जो संपूर्ण देश को एक सूत्र में बांधे रखने में सहायक हो सकता है। स्टॉप। द्विभाषिकता का महत्व भारत में प्राचीन काल से रहा है। स्टॉप। आज भी भारतीय जनसंख्या के सांख्यिकीय आंकड़े यह बताते हैं कि भारत में द्विभाषियों का प्रतिशत काफी ऊंचा है। स्टॉप। कहने की आवश्यकता नहीं कि सभी भारतवासी सामान्यतः हिंदी का निकटवर्ती प्रांत की भाषा को दूसरी भाषा के रूप में प्रयोग करते हैं। स्टॉप। अहिंदी भाषियों के मध्य हिंदी का प्रचार कौमा शिक्षा कौमा व्यवसाय कौमा जनसंचार कौमा फिल्म आदि कई कारणों से हुआ। स्टॉप। द्विभाषिकता का महत्व रोजी रोटी तथा आत्मविकास या आत्मप्रचार से बढ़ता है। स्टॉप। यह द्विभाषिकता अनुवाद की मूल भित्ति है। स्टॉप। एक व्यक्ति अपने भावों व विचारों को दूसरे तक पहुंचा सके तथा दूसरे की बात स्वयं समझ सके कौमा इसलिए वह दो या अधिक भाषाएं सीखता है। स्टॉप। यह व्यवहारिक सत्य है कि जो व्यक्ति जितनी अधिक भाषाएं जानता है कौमा वह उतना ही बहुज्ञ है कौमा क्योंकि भाषा के सहारे उसका कौमा परिचय क्षेत्र तो बढ़ता ही है कौमा वह विभिन्न भाषिक संस्कृतियों से भी परिचित होता है। पैरा।
देश चाहे भौगोलिक दृष्टि से छोटा हो या बड़ा कॉमा शक्तिशाली हो या निर्बल कॉमा धनी हो या निर्धन कॉमा संश्लिष्ट अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक स्थिति को समझने के लिए कॉमा दूसरे देशों की साहित्यिक कॉमा दार्शनिक कॉमा वैज्ञानिक स्थिति को समझने तथा उनसे लाभ उठाने के लिए उसे अनुवाद का सहारा लेना पड़ता है। स्टॉप। सभी विकसित देशों में इसलिए अनुवाद का बड़ा महत्व है। स्टॉप। अनुवाद संबंधी बड़े बड़े संस्थान हैं तथा बड़े सुनियोजित ढंग से अनुवाद कार्य होता है। स्टॉप। मैं आपको यूरोप के एक छोटे से देश बल्गारिया का उदाहरण देता हूँ। स्टॉप। बल्गारिया की जनसंख्या 40 लाख है। स्टॉप। बल्गारिया में पर्यटकों की वर्ष भर भरमार रहती है और उसका विदेशी मुद्रा अर्जन का मुख्य स्रोत भी पर्यटन उद्योग ही है। स्टॉप। विश्व के अनेक देशों में पर्यटक वहां आते हैं कॉमा जिनमें बल्गारियन भाषा जानने वालों की संख्या नहीं के बराबर ही होती है। स्टॉप। इन पर्यटकों की सुख सुविधा के लिए तथा उन्हें भाषा की कठिनाई न हो इसलिए द्विभाषियों की कॉमा जो यूरोप की विभिन्न भाषाएं जानते हों कॉमा आवश्यकता होती है। स्टॉप। इसके लिए विश्वविद्यालयों में नियमित रूप से युवक युवतियां विदेशी भाषाएं सीखते हैं और द्विभाषीय का काम करते हैं। स्टॉप। महोदय कॉमा सरकार की ओर से इन भाषा संस्थानों को विशेष संरक्षण तथा सुविधाएं प्राप्त हैं। स्टॉप। यह द्विभाषी केवल पर्यटन से जुड़े हुए हो कॉमा ऐसा नहीं है। स्टॉप। दूसरी भाषा सीखकर ये अनुवाद कार्य करते हैं कॉमा प्रकाशन संस्थानों में कॉमा जनसंचार माध्यमों में तथा विज्ञान निकायों में प्रतिष्ठित अनुवादक के रूप में जाने जाते हैं। स्टॉप। ये सर्जनात्मक ललित साहित्य का अनुवाद करते हैं कॉमा विदेशी समाचारों का अपनी भाषा में तथा बल्गारिया के समाचारों का विदेशी भाषाओं में अनुवाद करते हैं। स्टॉप। ये अनुवादक अपनी अपनी भाषा के विशेषज्ञ माने जाते हैं। स्टॉप। यदि आप कभी बल्गारिया जाए तो आप देखेंगे कि आप चाहे इनकी भाषा न जानते हों कॉमा किंतु आपकी भाषा जानने वाले आपको जरूर मिलेंगे। स्टॉप। अभी कुछ महीने पहले की ही तो बात है कॉमा जब भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा बल्गारिया गए।
स्टॉप। वहाँ बल्गारिया वासियों ने हिंदी में उनका स्वागत किया और भारत संबंधी प्रश्न भी उन्होंने राष्ट्रपति जी से हिंदी में ही किए। स्टॉप। भारतीय प्रतिनिधिमंडल के लिए यह सुखद आश्चर्य था। स्टॉप। वस्तुतः अनुवाद या भाषांतरण के लिए व्यावसायिक अनिवार्यता है। स्टॉप। यूरोप के अन्य देशों में भी यही स्थिति है कॉमा जहां विश्व में प्रकाशित किसी भी भाषा का महत्वपूर्ण शोध निबंध कॉमा या कोई विदेशी चर्चित साहित्यिक कृति उस देश की भाषा में तत्काल अनुदित हो जाती है। पैरा। इतिहास साक्षी है कि ईसाई धर्म के प्रचार में अनुवाद की भूमिका कितनी महत्वपूर्ण रही है। स्टॉप। ईसाई धर्म के विश्वव्यापी प्रचार के लिए बाइबिल के अनुवाद की व्यापक योजना बनाई गई। स्टॉप। अनुवाद ने ही बाइबिल को भारत के गांव-गांव कॉमा यहाँ तक कि आदिवासी क्षेत्रों तक पहुंचा दिया। स्टॉप। बाइबिल के बाद सबसे अधिक भाषाओं में और एक ही भाषा में कई बार भगवत गीता का अनुवाद हुआ। स्टॉप। भारतीय दर्शन और प्रतिभा को समझने की लालसा ने विदेशियों को प्रेरित किया कि वे गीता का अनुवाद अपनी भाषा में करें। स्टॉप। आज विश्व की सभी प्रमुख भाषाओं में गीता का अनुवाद आपको मिलेगा। स्टॉप। अवधी भाषा में लिखित रामचरितमानस भी देश और विदेश की अनेक भाषाओं में अनुदित होकर विश्व साहित्य का अनुपम ग्रंथ बन गया है। स्टॉप। वस्तुतः अनुवाद ही वह माध्यम है कॉमा जो देशीय रचना को भौगोलिक सीमा से मुक्त कर विश्व मंच पर प्रतिष्ठित करता है। स्टॉप। गीतांजलि की ख्याति का एक प्रमुख कारण उसका विदेशी भाषाओं में अनुदित होना भी है। स्टॉप। अनुवाद दो भाषाओं के मध्य सेतु का काम करता है और दो संस्कृतियों को निकट लाता है। स्टॉप। अनुवाद की नींव है दो भाषाओं का ज्ञान और उन भाषाओं पर व्याकरण और शैली की दृष्टि से ऐसा पूर्ण अधिकार कि अनुवादक एक भाषा भाव व विचार राशि को दूसरी भाषा में पूर्णतः इस प्रकार रूपांतरित करे कि पाठक मूल रचना की संवेदना से भी परिचित हो सके तथा अनुवाद पढ़कर उसे मूल का सा आनंद भी मूल मिल सके। स्टॉप। यही लक्ष्य अनुवादक के लिए समस्या उत्पन्न करता है और इसी में उसके कौशल की पहचान भी होती है। स्टॉप। स्रोत भाषा का ज्ञान अनुवादक के लिए इसलिए अपरिहार्य माना जाता है। समाप्त।